हलो एन हाई फ्रेंट्स आप देख रहे हैं फल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका नौ साल की प्रीती ने जीता सुपरस्टार सिंगर का खिताब दिपिका पादुकोन के लिए गाने का है सपना रविवाट 6 ओक्टूबर की रात सुपरस्टार सिंगर को अपनी पहली विजेता मिल गई है कंटेस्टेंट प्रीती भटाचारे जी ने सुपरस्टार सिंगर का खिताब अपने नाम किया प्रीती कोलकता के पास बर्दमान की रहने वाली है प्रीती ने अपने कप्तान नितन के बारे में बात करते हुए बताया कि कैसे नितन एक दिल्चस्प इंसान है और उन्होंने इशो के लिए उनकी तैयारी करवाई वही नितन ने बताया कि प्रीती बहुत समझदार है और कोई भी गाना दो घंटे में सीख लेती है 9 साल की प्रीती भटाचारे जी ने सुपरस्टार सिंगर की ट्रॉफी के साथ 15 लाग की नाम राशी जीती है प्रीती के अलावा सभी फानलिस्ट को 2 लाग रुपे का चेक उनकी एजुकेशन फंड के टावर पर दिया गया बतादे की सुपरस्टार सिंगर के फिनाले में 6 फानलिस्ट बचे थे इसमें प्रीती के साथ हर्शुत नास नेहा शंकर जैसे कई दावेदार मौजूद है इन सभी के बीच सुरो की जंग हुई जिसमें प्रीती विजेता बनकर उभी बतादे की जीतने के बाद टाइमस आफ इंडिया से बाचीत के दौरान प्रीती ने बताया कि वो बॉल्लिवूड आक्टरस दिपिका पादुकोन के लिए गाना गाना चाहती है प्रीती की दिली तमन्ना है कि वो दिपिका के लिए कोई गाना फल्म में गाए और तो और प्रीती ने दिपिका को अपनी फेवरेट अक्टरस बताया है बतादे की दिपिका पादुकोन के लावा प्रीती लतामंगेश कर श्रया गोशाल अलका यागने की काफी बड़ी फैन है प्रीती ने ये भी बताया कि जब शो के होस्ट जै भानुशाली ने विजेता के तौर पर उनके नाम का एलान किया तो उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ था इतना ही नहीं जैसे ही प्रीती की दादी को उनकी जीत के बारे में पता चला तो वो रोने लगी साथ ही प्रीती ने अपने सभी फैंस और फॉलोवर्स का शुक्रिया अदा किया है इस वीडियो में इतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा